Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Last time हमने फॉल्ट का टॉपिक डिस्कस किया था और वो लास्ट लेक्चर था फोल्ड पे, तो हमने फोल्ड, फोल्ड और आउटक्रॉप पैटर्न ये सब हमने क्लियर कर दिया है। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक था वो अनकन्फर्मिटी था। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। सो, बिना टाइम वेस्ट किए हम अनकन्फर्मिटी का टॉपिक शुरू करते हैं और इसके बाद हम जॉइंट का टॉपिक करेंगे। An unconformity is in a break in a stratigraphic sequence. कोई स्ट्रेटिग्राफिक सीक्वेंस में सडन ब्रेक आता है तो उसको हम अनकन्फर्मिटी कहते हैं, राइट। जैसे कि एक लेयर है और उसके ऊपर दूसरा एक लेयर है, सैंडस्टोन का लेयर है और उसके ऊपर एकदम से लाइमस्टोन का लेयर आ जाता है, ठीक है। तीन चार सैंडस्टोन के लेयर, फिर अचानक से लाइमस्टोन आ जाता है, तो वो क्या हो गया, सडन ब्रेक हो गया, तो उसे हम अनकन्फर्मिटी कहते हैं। एंड वापस से फिर सैंडस्टोन आ जाता है तो अनकन्फर्मिटी मार्क होती है बाय द कॉन्ग्लोमरेट, समझ गए। It is a record a major time gap and is caused by erosion और नॉन डिपोजिशन। अब जो अनकन्फर्मिटी है वो इरोशन या फिर नॉन डिपोजिशन की वजह से फॉर्म होती है। Unconformity serve as a important marker surface during the geological mapping, record vertical movements leading to the emerge and is enable to distinguish between the different tectonic unit. अभी जो अनकन्फर्मिटी है वो सबसे इम्पोर्टेंट मार्कर सरफेस है, ठीक है, क्योंकि उसको जब अनकन्फर्मिटी होती है तो हम सरफेस पे मार्क्स देखते हैं उसके। जैसे कि मैंने बताया कि हमें लाइमस्टोन से अनकन्फर्मिटी पता चलती है, ऐसे अलग अलग रॉक से अनकन्फर्मिटी का पता चलता है during the geological mapping. Geological mapping में भी अनकन्फर्मिटी काफ़ी यूजफुल रहती है। Unconformity is an important role in structural geology, vertical movements, depositional setup. तो अनकन्फर्मिटी है वो STRUCTURAL GEOLOGY में बहुत ही मेन रोल प्ले करती है, जिसकी वजह से हमें टेक्टोनिक यूनिट समझने में, डिफ्रेंशिएट करने में टेक्टोनिक यूनिट को, और उसके साथ साथ मैपिंग में भी काफ़ी यूज़फुल रहती है unconformity. The age of the unconformity lies between young rock of the lowest unit and oldest rock of the younger unit. Unconformity या तो ओल्ड रॉक या फिर यंग रॉक, उन दोनों के बीच में ही रहेगी ना। सबसे नीचे मैंने बताया था जैसे सैंडस्टोन का लेयर था, चार पांच सैंडस्टोन के लेयर और फिर लाइमस्टोन का लेयर, वापस सैंडस्टोन, तो ये क्या हो गया, यंगर रॉक ओल्डर रॉक, इन दोनों के बीच में अनकन्फर्मिटी मार्क होती है। सो लोअर यूनिट होगा तो उसका यंगर रॉक होगा और ओल्डर रॉक होगा तो उसका यंगर यूनिट होगा। Unconformity represent a erosional surface. Unconformity है वो इरोशनल सरफेस को भी रिप्रेजेंट करती है, तभी हमें पता चलता है ना कि हाँ ये इरोशनल सरफेस है, यहाँ पे अनकन्फर्मिटी हुई है। They are also caused by non depositional. The major type of unconformity include non conformity, disconformity, angular unconformity, paraconformity, barrier unconformity, Diastem unconformity recognise by structural sedimentary and palaeontological criteria. तो ये सब टाइप्स है अनकन्फर्मिटी के। And unconformity may be of local और रीजनल एक्सटेंट। तो ये सारे अनकन्फर्मिटी के टाइप्स हैं जो हम दो दो या तीन तीन टाइप को एक एक वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये था introduction of unconformity. Thank you so much. अगर ये वीडियो आपको समझ में आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा मेरे यूट्यूब चैनल को। Thank you.